जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नवंबर 2023 के धनु राशिफल के बारे में। इस महीने में कौन ग्रह कब राशि परिवर्तन करेगा, आपके किस भाव में स्थित होगा, किस भाव पर दृष्टि डालेगा और आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर डालेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों धनु अग्नि तत्व की राशि है और बृहस्पति ग्रह ग्रह द्वारा शासित है और नवंबर का महीना धनु राशि के लोगों के लिए काफी सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा, क्योंकि बृहस्पति पांचवें भाव में और दूसरे व तीसरे भाव के स्वामी के रूप में शनि तीसरे भाव में स्थित। प्रेम और सुख के कारक ग्रह शुक्रदेव, जो कि महीने की शुरुआत में आपके नवम भाव में होंगे और 3 नवंबर को कन्या राशि में गोचर कर आपके दसम भाव में चले जाएंगे और इसी महीने के अंत में यानी 30 नवंबर को शुक्रदेव कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में गोचर कर जाएंगे और आपके एकादश भाव में स्थित होंगे। 16 नवंबर 2023 से मंगल, जो कि ऊर्जा का कारक ग्रह है, आपके पांचवें और बारहवें भाव के स्वामी हैं, बारहवें भाव में चले जाएंगे। और यहां 17 नवंबर से सूर्यदेव तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में गोचर कर आपके बारहवें भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे। वहीं बुधदेव 6 नवंबर को वृश्चिक राशि में गोचर कर बारहवें भाव में सक्रिय होंगे और 27 नवंबर को आपकी ही राशि में यानी लग्न भाव में विराजमान होंगे। तो यहां शनि आपके तीसरे भाव में अनुकूल रूप में स्थित है, तो ऐसे में नौकरी के सिलसिले में विदेश जाने का मौका आपको मिलेगा, जो कि आपके लिए लाभदायी साबित होगा। साथ ही आपकी पदोन्नति और अन्य लाभ जैसे सुखों की अनुभूति आपको होगी। इसके अलावा वेतन में वृद्धि, करियर के संबंध में सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। इसी के संबंध में आपको काफी यात्राएं करनी पड़ेंगी और ये सभी यात्राएं आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लेकर आएंगी। इस राशि के जो लोग खुद का अपना व्यापार या व्यवसाय चला रहे हैं, इस महीने अच्छा लाभ प्राप्त करने में सफल होंगे, लेकिन अधिक लाभ कमाने के लिए आपको अपनी रणनीतियों में बदलाव लाना होगा। पार्टनरशिप में कोई व्यवसाय चला रहे हैं तो आसानी से डीलिंग करने में सक्षम होंगे।
कैरियर में भी अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। शनि तीसरे भाव में मौजूद है और शनि की स्थिति धीमे और निरंतर विकास को दर्शाती है। शनि सबसे मंद गति से चलने वाला ग्रह है, कर्मफलदाता ग्रह है। तो शनि की जैसी गति होती है वैसा ही यह विकास दर्शाती है। लेकिन शनि की जो गति धीमी होती है लेकिन स्थायी होती है। तो इसी तरह से आपको इनकम कम आती हुई दिखाई देगी, लेकिन वो निरंतर आएगी और जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आपके लिए ग्रहों की स्थिति करियर के लिए काफी अच्छी होगी। विदेश में नौकरी करने के अवसर आपको मिलेंगे। नौकरी के नए अवसर जैसे सुखों का वरदान आपको मिलेगा और यह सब शनि की कृपा दृष्टि से होगा। इस दौरान केतु आपके दसम भाव में स्थित रहेगा, क्योंकि 30 अक्टूबर को राहु और केतु दोनों ने गोचर किया है। तो ऐसे में केतु आपके दसम भाव में है और राहु आपके चतुर्थ भाव में है। तो केतु यहां आपके पेशेवर मनोकामनाओं को पूर्ण करने में मददगार साबित होंगे। इसके साथ ही ज्ञान में वृद्धि होगी, नौकरी में भी बेहतर प्रदर्शन करने में आप सक्षम होंगे। साथ ही केतु की कृपा दृष्टि उन लोगों पर बनी होगी जो नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, जो छात्र प्रतियोगी परीक्षा की तैयारियों में लगे हैं। केतु की कृपा दृष्टि से नौकरी के भी नए अवसर आपको मिलेंगे। राशि स्वामी देवगुरु बृहस्पति पांचवें भाव में स्थित हैं, चंद्र राशि पर दृष्टि डाल रहे हैं। तो ऐसे में आपका आत्मविश्वास बड़ा होगा, ऊर्जा का स्तर अच्छा होगा, मुश्किल से मुश्किल काम को आसानी से पूरा करने में सक्षम होंगे। कड़ी मेहनत आप करेंगे जिसकी प्रशंसा आपके उच्च अधिकारी भी करेंगे, आपके साथी भी आपकी सराहना करेंगे। हो सकता है इस दौरान आपकी वेतन वृद्धि या भत्ते में वृद्धि हो जाए। जो लोग खुद का व्यवसाय चला रहे हैं उनके लिए भी महीना काफी फलदायी साबित होगा। बृहस्पति की कृपा से महीने के अंत में अपने व्यवसाय से अच्छा रिटर्न हासिल करने में सफलता प्राप्त करेंगे। साथ ही मार्केट में प्रतिद्वंदियों को कड़ी टक्कर देंगे। इस महीने के दौरान व्यवसाय चलाने के नए मौके भी आपको मिलेंगे जो कि आपके लिए लाभदायी होंगे। साथ ही इस दौरान भाग्य का भी पूरा साथ मिलेगा, क्योंकि दूसरे भाव के स्वामी शनि तीसरे भाव में विराजमान है। तीसरा भाव विकासशील भाव है। नौकरी पेशेवर लोगों को विदेश जाकर धन कमाने के योग बनेंगे। पदोन्नति होने की प्रबल संभावना होगी। बृहस्पति धन का सूचक है। पांचवें भाव में स्थित होने के कारण आप धन की बचत करने में भी सफल होंगे। जो लोग शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट आदि में निवेश करते हैं उन्हें भी अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। ग्रहों की अनुकूल स्थिति के कारण धन से जुड़े बड़े फैसले लेना ठीक रहेगा। वहीं शुक्र 30 नवंबर को ग्यारहवें भाव में विराजमान होगा, जिसके कारण धन लाभ होने की प्रबल संभावनाएं होंगी। सातवें घर के स्वामी बुध 6 नवंबर तक ग्यारहवें घर में बुद्धादित्य योग का निर्माण करेंगे। साथ ही सूर्य मंगल का पराक्रम सुयोग भी बनेगा। 17 और 27 नवंबर तक बारहवें स्थान में बुद्धादित्य योग बनेगा, जिससे बिजनेस पोर्टफोलियो में आप बदलाव देख सकते हैं। आपका पिछला निवेश अब प्रॉफिट के रूप में आपके सामने आएगा। इस महीने अच्छी आमदनी में ग्रोथ होगी। आप अपनी कंपनी की न्यू फ्रेंचाइजी खोल सकते हैं, नया काम कर सकते हैं, जिससे आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। चौथे घर में राहु है। जमीन की खरीद बिक्री से जुड़े क्षेत्र वाले लोगों को नया टेंडर मिल सकता है, जो आपका वर्कलोड बढ़ाकर आर्थिक रूप से आपको मजबूत बना देगा। आपकी राशि के पांचवें घर में गुरु हैं। ग्यारहवें घर में आपके पांचवें स्वामी मंगल को सातवीं दृष्टि से देखेंगे और नौवीं दृष्टि आपकी राशि पर और पांचवीं दृष्टि आपके नौवें घर पर रहेगी। तो ऐसे में लंबी यात्राओं पर जाने के योग बनेंगे। बिजनेस के लिए की गई यात्रा लाभदायी साबित होगी। क्लाइंट से मीटिंग करके नए आइडियाज आपके दिमाग में आएंगे, जो आपके बिजनेस को आगे बढ़ाने में आपकी मदद करेंगे। सट्टा, लॉटरी, ऑनलाइन गेमिंग से बड़ी रकम हाथ लगेगी, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति काफी अच्छी होगी। 11, 12, 13 नवंबर को ग्यारहवें घर में चंद्रमा मंगल का लक्ष्मी योग बनेगा। विदेशी व्यापार से जुड़े लोगों को इनकम ग्रोथ और लाभ में अच्छी बढ़ोतरी प्राप्त होगी। पुराना स्टॉक आप किसी डीलर के जरिए एक साथ बेच सकते हैं। उम्मीद से ज्यादा प्रॉफिट आपको मिलेगा। छठे घर के स्वामी शुक्र दसवें घर में विराजमान रहेंगे। पांचवें घर में गुरु विराजमान होंगे। नौवीं दृष्टि से आपकी राशि पर दृष्टि डालेंगे, तो ऐसे में आपका खुद का भरोसा मजबूत होगा। कार्य क्षेत्र पर आप समायोजन बिठा पाएंगे। आप ऑफिस की पॉलिटिक्स को हैंडल करना सीख सकते हैं। निजी लाइफ को क्लीग के साथ शेयर करके आपको रिग्रेट हो सकता है। बैक बाइटिंग और नेगेटिव माउथ पब्लिसिटी आपको परेशान कर सकती है। दसवें घर के स्वामी बुध 17 से 26 नवंबर तक बारहवें घर में सूर्य मंगल के साथ विराजमान होकर दसवें घर से 3-11 का संबंध बनाएंगे। शनि की दसवीं दृष्टि बारहवें घर में होने से आईटी, हेल्थ, एजुकेशन सेक्टर में बेहतर परिणाम देगी, अच्छा जॉब देगी। तो ऐसे में समय आपके लिए बेहतर होगा। नई नौकरी ज्वाइन करने का सपना पूरा होगा। घर परिवार से दूर आपको जाना हो सकता है। इसके साथ वर्किंग कपल्स को ऑफिस वर्क और पर्सनल लाइफ को अलग रखना अच्छा होगा। हेल्दी वर्क लाइफ बैलेंस ही आपको जॉब में लंबे समय तक अच्छी परफॉर्मेंस दिला सकती है। बात करें प्रेम जीवन की तो चौथे घर में राहु और तीसरे घर में शनि विराजमान है, तो ऐसे में शिवलिंग में मनमुटाव और अलगाव के कारण बन सकते हैं। माता की सेहत भी खराब हो सकती है। पांचवें घर के स्वामी मंगल, सातवें घर के देव बुध की ग्यारहवें घर में युति हो रही है, तो लव पार्टनर को लाइफ पार्टनर बनाने का अच्छा योग बना हुआ है। फैमिली की सहमति से आपकी लव केम कम अरेंज मैरिज हो सकती है। अविवाहित लोगों के विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। विवाहितों के लिए संतान प्राप्ति के योग बनेंगे, तो समय काफी अनुकूल होगा। ग्यारहवें घर में सूर्य मंगल पराक्रम योग और बुद्धादित्य योग बन रहा है, उस पर पांचवें घर से गुरु की सातवीं दृष्टि है, तो इससे सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। मार्केट में भी अच्छी फॉलोइंग बढ़ेगी। इस महीने में बनने वाला बुद्धादित्य योग, गुरु की स्थिति और शनि की स्थिति, मंगल की सातवीं दृष्टि विद्यार्थियों को बेहतर अवसर देगी, लेकिन अतिरिक्त मेहनत के बाद रिजल्ट अच्छा मिलेगा। मेडिकल स्टूडेंट्स को रिसर्च के लिए अच्छे मेंटर और गाइड का सहयोग मिलेगा। इस महीने में शनि की स्थिति आपको स्वस्थ बनाने का काम करेगी। आप अपने आप को फिट रखने में सक्षम होंगे। आपको अच्छे साहस और दृढ़ संकल्प प्रदान करेगी। साथ ही इस दौरान आप ज्यादा ऊर्जावान महसूस करेंगे, तो स्वास्थ्य की दृष्टि से यह महीना आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा। यह महीना त्योहारों के हिसाब से काफी खास होगा, तो धनु राशि के लोग कुछ उपाय भी कर सकते हैं। 10 नवंबर को धन त्रयोदशी पर गूलर के 11 पत्तों को मौली से बांधकर यदि किसी वट वृक्ष पर बांध देंगे तो आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। धातु से बनी चीजें, भूमि, मकान आपके लिए यह वस्तुएं खरीदना शुभ रहेगा, लेकिन फर्नीचर, सौंदर्य सामग्री की वस्तुएं ना खरीदें। 12 नवंबर महालक्ष्मी पूजन पर दीपावली के दिन पान के पत्ते पर कुमकुम से श्री लिखकर अपने पूजा स्थान पर रखें। रोज इसकी पूजा करें। जब ये पत्ता खराब हो जाए तो फिर से दूसरा बना लें। इससे भी सुख समृद्धि के योग बनेंगे। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए।